So hey guys welcome to the Golden Talks. मेरा नाम है Prashant Chaudhary और आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ XUV 500 के बारे में, Second Hand गाड़ी के बारे में। बहुत ही सही प्राइस पे आपको ये गाड़ी मिलने वाली है और ये नहीं, इसके अलावा कोई भी आपको गाड़ी चाहिए किसी भी कंपनी की तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता दें, मैं वो गाड़ी आपके लिए लेके आ जाऊँगा, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी तरीके की गाड़ी, कोई भी गाड़ी हो अवेलेबल मिल जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना पड़ेगा, ताकि जब भी मैं इस तरीके की वीडियोज़ आपके लिए लेके आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। तो इस वीडियो में दोस्तों बेसिकली हम बात करेंगे XUV 500 के बारे में, इस गाड़ी के बारे में। 2015 मॉडल है दोस्तों, ये फर्स्ट ओनर गाड़ी है और जिस प्राइस पे आपको मिलने वाली है वो प्राइस एकदम अनबिलीवेबल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको गाड़ी की पूरी बाहर से अंदर से इंजन वगैरह सब कुछ ए टू जेड दिखाऊंगा, मतलब कोई भी डाउट ऐसा नहीं होगा जो आपके माइंड में रह जाएगा। और यही मैं चाहता हूँ कि अपने व्यूअर्स के जो है ए टू जेड सारे डाउट्स क्लियर कर पाऊँ और जितने अच्छे से हो सके उतने अच्छे से वीडियोज़ बना के आपके सामने ला पाऊँ। तो बेसिकली दोस्तों ये इस गाड़ी का साइड लुक और बैक लुक हो गया। मैं आपको ये इस वजह से दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि गाड़ी में कुछ स्क्रैच ना हो, कोई ऐसी कंडीशन में ना हो। तो सबसे बड़ी बात यही होती है गाड़ी एक्सीडेंटल ना हो और अच्छी कंडीशन हो, जो कि इस गाड़ी की है। टायर्स की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो टायर्स भी इस गाड़ी के चारों के चारों एकदम बेहतर है, मतलब आपको अभी कुछ साल तक टायर्स बदलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि टायर्स बदलवाना, दूसरे टायर्स लगवाना एक बड़ा खर्चा होता है। गाड़ी में दोस्तों मेन देखने के लिए कोई भी इंसान होता है क्या देखता है, आप लोग क्या देखते हो कि गाड़ी एक्सीडेंटल ना हो, मीटर टेम्पर्ड ना हो और परफॉर्मेंस गाड़ी की अच्छी हो, स्क्रैच ना हो, नई जैसी हो, तो वो सारी चीज़ ऑल इन वन पैकेज आपको इस गाड़ी में मिलने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इस गाड़ी का जो है इंजन चेक करा देता हूँ, क्योंकि इंजन से इंसान को पता चल जाता है कि गाड़ी एक्सीडेंटल है नहीं है, और मेरा फ़र्ज बनता है आप लोगों के सामने हकीकत लाने का। तो ये हम इसका बोनेट खोलते हैं, तो ये देखिए, ये इस गाड़ी में आपको मिलता है Mahindra M Hawk 140 diesel engine. तो आज तक इंजन दोस्तों इस गाड़ी का अनटच्ड है, इवन पूरी गाड़ी अनटच्ड है। इस गाड़ी में आपको इंश्योरेंस वगैरह सब कुछ मिलेगा। जितने किलोमीटर से ये गाड़ी चली हुई है वो भी सर्विस रिकॉर्ड के हिसाब से चली हुई है, तो उसकी भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस प्राइस पे आपको ये गाड़ी मिलेगी वो प्राइस एकदम अनबिलीवेबल है, मतलब बहुत ही प्यारे प्राइस में आपको ये गाड़ी मिलने वाली है। अब बात करते हैं पीछे से। पीछे से मैं आपको इस गाड़ी का बूट स्पेस दिखा देता हूँ। और जैसे कि आपको पता है XUV 500 है, ये W6 वेरिएंट है, डीजल में ही गाड़ी आती है XUV 500। और रही बात बूट स्पेस की, तो कुछ इस तरीके का इसका पीछे से लुक है। अभी एक सीट जो है इसकी फोल्डेड है, बाकी आप देख सकते हैं काफ़ी क्लीन कंडीशन में है गाड़ी, थोड़ी बहुत धूल जमी हुई है, वो जो है साफ़ कराने के बाद में सब साफ़ हो जाती है। तो बेसिकली गाड़ी की कंडीशन बहुत अच्छी है। ये सीट्स हैं, हम इनको ऐसे यहाँ पे फोल्ड भी कर सकते हैं, अनफोल्ड भी कर सकते हैं। और एक काफ़ी अच्छी सेवन सीटर है, मतलब मेरी तो मोस्ट फेवरेट कार है इस सेगमेंट में XUV 500। हालांकि अब तो काफ़ी सारी गाड़ियाँ अवेलेबल है मार्केट में सेवन सीटर, बट इस गाड़ी की कुछ अलग ही बात है। अब तक ये गाड़ी इंडियन मार्केट में छाई हुई है और इस गाड़ी की रीसेल वैल्यू भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है।
तो आप देख सकते हैं, मैं आपको पीछे से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ इस गाड़ी का इंटीरियर और कोशिश कर रहा हूँ कि इस गाड़ी को ए टू जेड हर एक कोने से मैं कवर कर पाऊँ आप लोगों के लिए। तो बेसिकली ये था पीछे से लुक, मैं जो है इंजन भी आप लोगों को दिखा चुका हूँ। अब चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। ये गाड़ी का जो है बोनेट बंद होने में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है हर बार, क्योंकि मैं क्या तेज़ जो है इसको बंद नहीं कर पाता, मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि मुझे गाड़ियों से बहुत ज़्यादा प्यार है, तो काफ़ी प्यार से रखना पसंद करता हूँ मैं गाड़ियों को। तो सबसे पहले चलते हैं इंटीरियर की तरफ। इंटीरियर में बैठता हूँ, सीट पीछे करने की बहुत ज़रूरत है क्योंकि मेरी हाइट ज़्यादा है और किसी भी गाड़ी में बैठूँ यार सीट मुझे एडजस्ट करनी ही पड़ती है बैठने से पहले। तो वैसे तो XUV 500 है, स्पेस की कोई कमी नहीं है गाड़ी में, तो ये एक अच्छी बात है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस गाड़ी की। तो ये है इस गाड़ी का इंटीरियर, सारी चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है इस गाड़ी की की। तो हम सबसे पहले इस गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे, देखेंगे कितने किलोमीटर्स की इस गाड़ी की रनिंग है। जितने भी किलोमीटर्स की रनिंग है दोस्तों, ये ऑन सर्विस रिकॉर्ड है, ऐसा नहीं है कि किलोमीटर्स ज़्यादा चले हुए हैं। और जैसे कि आप देख सकते हैं लगभग 80,000 किलोमीटर की रनिंग इस गाड़ी की हो चुकी है अब तक। और फर्स्ट ओनर है दोस्तों ये गाड़ी, मैं आपको दोबारा से बता रहा हूँ। और जिस प्राइस में मिल रही है वो प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा शानदार होने वाला है और परफॉर्मेंस भी गाड़ी की बहुत अच्छी है। हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक, एक चीज़ है कि जो इस गाड़ी का टच स्क्रीन सिस्टम है उसकी जो है अभी वायरिंग हटी हुई है, तो मैं आप लोगों से झूठ नहीं बोलूँगा बिल्कुल भी। और इन लोगों ने अभी मैकेनिक को फ़ोन किया है तो उसको ये ठीक करा के देंगे। मतलब गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम आएगी, कोई भी प्रॉब्लम मतलब जो गाड़ी में पहले से होगी आप देख लेना, उस प्रॉब्लम को ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ठीक करा के देंगे। साथ में इंश्योरेंस वगैरह तो आपको मिलेगा ही। ये आप देख सकते हैं, आपको इस गाड़ी में लैंप भी मिलता है यहाँ पर। तो स्पेस तो दोस्तों काफ़ी अच्छा होता है, मतलब ये गाड़ी स्पेस के लिए फेमस है, पावर के लिए फेमस है। बिल्ड क्वालिटी महिंद्रा की बहुत अच्छी होती है, ये भी हम लोगों को पता है। बाकी इस गाड़ी में आपको जो है ऑटोमेटिक एसी वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। और इसके अलावा इस गाड़ी की जो कंडीशन है वो बड़ी प्यारी है। ये हैंड ब्रेक जो है मेरे को बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा सा अलग टाइप का दिया हुआ है XUV 500 में। जब इसको डालना होता है तो हल्का सा ऊपर वो खींच के ये हटता है, तो ये काफ़ी प्यारी चीज़ लगती है। ये इस गाड़ी की हो गई फ्रंट आर्म रेस्ट, जो कि इस गाड़ी में आपको दो स्पेस मिल जाते हैं यहाँ, और नीचे भी आप अपना जो है सामान रख सकते हो, तो ये भी एक अच्छी बात है। एक एक जगह एक एक चीज़ माइन्यूट तरीके से मैं आपको इस वजह से दिखा रहा हूँ क्योंकि आपके मन में कोई डाउट ना रहे, क्योंकि कई बार होता है लोगों के मन में डाउट रहता है क्या पता गाड़ी वहाँ से कैसी हो यहाँ से कैसी हो। तो सारी चीज़ जो है मैं आपको टेस्टिंग करा के दिखा रहा हूँ। ये जो है आपको यहाँ पे ये मिल जाता है, इससे आप क्या कर सकते हैं, पूरा आपको पीछे का लुक दिख जाता है, इवन साइड में आपकी गाड़ी के आसपास में क्या है वो भी क्लोज मतलब उसमें आपको दिख जाता है। इसके अलावा पीछे की तरफ आपको जो है मिलेगा सनग्लास होल्डर, जो कि ज़्यादातर आजकल हर एक गाड़ी में आने लग गया है। इस गाड़ी में अच्छी बात क्या है कि इस गाड़ी में आपको एलईडी बल्ब मिलते हैं, हेलोजन बल्ब नहीं मिलते हैं, तो रात में काफ़ी काम आते हैं, तो ये चीज़ एक बेटर है। इसके अलावा सनवाइज़र आपको मैंने दिखाई दी है, जो साइड वाला सनवाइज़र है इसमें भी आपको जो है मिरर मिल जाएगा, तो ये भी एक अच्छी बात है।
इवन इसमें मिरर के ऊपर जो है आपको लाइट भी मिलती है और ड्राइवर साइड में नहीं है, सिर्फ लेफ्ट साइड में है। इसके अलावा सीट देखिए आप, सीट कवर जो है थोड़े से यहाँ पर पुराने हैं, अगर आप चाहते हो तो सीट कवर बदलवा सकते हो। इसके अलावा गाड़ी में दोस्तों प्रॉब्लम कोई भी नहीं है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। इंटीरियर पूरा मैं अच्छे से क्लियर कर चुका हूँ, उम्मीद आप लोगों को इंटीरियर अच्छा लगा होगा। तो बात क्या है दोस्तों, ये गाड़ी आपको फाइनेंस पे अवेलेबल हो जाएगी, जो आपने थंबनेल में देखा उतने ही प्राइस में आपको ये गाड़ी अवेलेबल हो जाएगी। और इस गाड़ी में XUV 500 की जो बेजिंग आती है ना, ये जो इल्यूमिनेटिंग बेजिंग होती है और डोर लैम्प्स होते हैं, ये मेरे को बड़े प्यारे लगते हैं क्योंकि थोड़ा सा लग्जरी लुक दे देते हैं आपकी गाड़ी को। अब मैं आपको पीछे से बैठ के दिखा रहा हूँ, तो पीछे से इस गाड़ी का लुक देखिए आप, बिल्कुल क्लीन है गाड़ी। ये आपको इसमें रीडिंग लैंप्स मिल जाते हैं जो कि सारे एलईडी है। ये बहुत अच्छी बात लगती है मुझे महिंद्रा की कि एलईडीज़ जो है लैम्प अपनी गाड़ी में प्रोवाइड करता है। दूसरी बात ये दोस्तों कि इस गाड़ी के जो ओनर थे उन्होंने इस गाड़ी को इतने प्यार से रखा है, इतने अच्छे से रखा है कि इस गाड़ी की कंडीशन अब तक बहुत मेंटेन्ड है। मतलब कहीं टच तो ये गाड़ी अब तक हुई ही नहीं है, टचिंग की बात तो छोड़ ही दें अपन। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो बहुत स्मूथ चलती है और यार पावर तो एकदम दमदार होती ही है XUV 500 में, आपको पता है। पीछे की साइड से मैं आपको दिखाऊंगा, पीछे इस तरीके का लुक है। पीछे अगर आपको जाना हो तो आप सीट फोल्ड करके जा सकते हैं, जो कि मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा। तो बेसिकली गाड़ी का इंटीरियर भी एकदम बढ़िया है, एक्सटीरियर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इंजन में भी नहीं है। और अगर हमें सीट फोल्ड करनी है तो हम इस तरीके से यहाँ से उठा के इसको सीट को फोल्ड कर सकते हैं। इवन हम इसको और आगे कर सकते हैं अगर आप चाहो तो। बेसिकली ये मैं आपको पीछे से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। उम्मीद है मैंने आपको इस गाड़ी का कोना कोना दिखा दिया होगा और फ्रंट भी मैं आपको कवर कर चुका हूँ, बता चुका हूँ कि अस्सी हज़ार किलोमीटर की गाड़ी की रनिंग हो चुकी है। तो फाइनली बात कर लेते हैं दोस्तों इस गाड़ी के प्राइस की। तो दोस्तों ये गाड़ी 2015 मॉडल है, फर्स्ट ओनर है, डब्ल्यू सिक्स डीजल में ही आती है। और इस गाड़ी का जो प्राइस आपको मिलने वाला है वो मिलने वाला है आठ लाख पच्चीस हज़ार रुपये। दोस्तों आठ लाख पच्चीस हज़ार रुपये में दोस्तों आप इस गाड़ी को ख़रीद सकते हैं और ये प्राइस भी नेगोशिएबल है। जैसे कि आप हमारे व्यूअर्स हैं और आप वहाँ पे जाके हमारा नाम लोगे तो आप लोगों को थोड़ा सा और जो है स्पेशल डिस्काउंट मिल जाएगा। और रही बात फाइनेंस की, तो जितना मैंने आपको बोला है कि ये गाड़ी जो है आप अराउंड, अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है तो 80 टू 90 परसेंट आप इस गाड़ी पे फाइनेंस करा सकते हो। इवन कई बार 100 परसेंट भी फाइनेंस हो जाता है, मैं अपनी हर एक वीडियो में बोलता हूँ। तो अगर 8 लाख की गाड़ी है मान के चलिए तो आप लगभग अस्सी हज़ार रुपये में इस गाड़ी को ईजीली बुक करा सकते हैं, ले सकते हैं और बाकी का जो है आपका ईजीली फाइनेंस हो जाएगा अगर आप राजस्थान से है तो। और अगर प्रोफाइल बहुत ज़्यादा अच्छी है तो हंड्रेड परसेंट भी हो जाएगा। तो दोस्तों यही था इस गाड़ी के बारे में। अगर आपको इसके अलावा कोई और गाड़ी चाहिए, किसी भी कंडीशन की चाहिए, किसी भी प्राइस में चाहिए, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करें। वहाँ फॉलो करके आप मुझे मैसेज करें कि ये वाली गाड़ी चाहिए, इस प्राइस में चाहिए, तो मैं आप लोगों के लिए ढूंढ के वो वाली गाड़ी लेके आप वीडियो लेके आप लोगों के सामने आ जाऊँगा। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दे इस वीडियो को, और यार अपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, क्योंकि इस तरीके की वीडियोज़ मैं आपके सामने लाता रहता हूँ। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना है, ताकि जब भी मैं किसी कोई इस तरीके की वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। तो मिलते हैं दोस्तों इसी तरीके की किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।